जानिये करोणा कैसे होता है यहाँ पे कुछ बिमारीय दिऊ ही है उस बिमारीयों के हिसाब से आप अपने आपको करोणा के संक्रमन से बचा सकते हैं देखिए हमने यहाँ पे पूरा डायग्राम मना रहे हुआ है ताकि आप आशानी से समझ सकें और अपने बिमारी का है और वायू प्रदूशन की वैसे सुकी खांसी ओछ इंक होती है तुमर्प सेकेंड है अगर किसी को है सातने बलगम भी है और छींक भी आती है उसको और उसकी नाग भी भेती है तो इसका मतलब है कि आप स्साथ्रण जुखाम से एक रसित है आपको स्सार्ण जुखाम है घबराने की कोई परशानी नहीं है जो घरेली उप्चार होता उसके मादम से आप ठीक हो सकते हैं एंड नमबर थर्ड है खासी है अगर किसी को साथ ने बलगम भी है छीक भी आती है और नाग भी भेती है शरीर में दर्द भी होता है कमजोरी भी है शरीर के अंदर और हलका सा फीवर भी आता है तो ये मानके चलिए कि आपको फ्लू हो गया है इसका ट्रीटमेंट आप अपने जो भी डॉक्टर से उसकी एडवाइस के थुरू आप मैडिसन ले सकते है नमर फूर्थ है सूकी खांसी है चींक है शरीर में दर्द भी है कमजोरी भी है तेज बुखार भी है और सांस लेने में आपको तकलीफ होती है तो ये मानके चलिए कि आप करोना वाइरस के शिकार हो सकते है यानि कि आपको करोना वाइरस हो सकता है तुरंक डॉक्टर की सलाल है पैतलोजी भिवाग जिला चिकसाले आगरा इस मैसेज को जादा से जादा लोगों तक पहुँचाईए ताकि आप खुद भी और अपने परवार को भी सुरक्षित रख सके और साथ में जिस सोसाइटी में आप रहते हो उस सोसाइटी को भी आप सेप कर सकते है इस मैसेज को जादा से जादा लोगों तक पहुचाए ताकि देश में जो महावरी फैली हुई है करोना संक्रमन की इस संक्रमन को इस चैन को रोका जा सके जन हित में जारी है ओके गाईस टे केर बाई बाई नेक्स्ट वीडियो में हम और भी करोनल से वीडियो लेके आएंगे ताकि आप भी स्रक्षित रहें आपका परवार भी स्रक्षित रहें और समाच और देश भी स्रक्षित रहें